Hello learners, welcome to channel. तो कोर्स ऑन कंप्यूटर कॉन्सेप्ट यानी कि ट्रिपल सी एक ऐसा कोर्स जो कि सभी गवर्नमेंट जॉब में, चाहे प्राइवेट जॉब हो, हर जगह पे इसकी जो है रिक्वायरमेंट फुलफिल करनी होती है। आपको जो है ट्रिपल सी का सर्टिफिकेट वहाँ पे मांगा जाता है। तो ट्रिपल सी का जो सिलेबस है यहाँ पे हम देखेंगे तो ड्यूरेशन की बात करें तो ट्रिपल सी की जो ड्यूरेशन है वो एटी आवर्स का कोर्स आपको कंडक्ट करना होता है, जिसमें कि थर्टी टू आवर्स की थ्योरी होती है और फोर्टी एट आवर्स का प्रैक्टिकल होता है। और इस कोर्स को आप जो है दस दिन के इंटेंसिव कोर्स के रूप में भी आप कंडक्ट कर सकते हैं, यानी कि दस दिनों के अंदर ये कोर्स कंप्लीट कर सकते हैं। उसके बाद एग्जामिनेशन जब कंडक्ट होगा ट्रिपल सी का तो आप उसमें पेयर होकर एग्जामिनेशन क्वालिफाई करके ट्रिपल सी का सर्टिफिकेट पा सकते हैं। एलिजिबिलिटी की बात करें तो no minimum qualification is required for applying and appearing for the examination in course on computer concept, यानी कि ट्रिपल सी का कोर्स करने के लिए आपको कोई भी मिनिमम क्वालिफिकेशन की रिक्वायरमेंट नहीं है। आप टेंथ पास हो, ट्वेल्थ पास हो, ग्रेजुएशन हो, पीजी हो, तो आप जो है ट्रिपल सी का कोर्स कंप्लीट कर सकते हैं। कुछ भी हो, आपको मिनिमम क्वालिफिकेशन की यहाँ पे कोई भी रिक्वायरमेंट नहीं है, आप जो है ट्रिपल सी का कोर्स जो है कर सकते हैं। तो जॉब रोल की बात करें तो यहाँ पे आप computer operator, data entry operator या सोशल मीडिया ऑपरेटर की जॉब पे पा सकते हैं अगर आप ट्रिपल सी का कोर्स कंप्लीट करके कर लेते हैं तो। अब हम बात कर लें सिलेबस की, तो डिटेल सिलेबस और लर्निंग आउटकम यहाँ पे दिया गया है। तो चैप्टर वन जो है वो है इंट्रोडक्शन टू कंप्यूटर। यहाँ पे जो है इंट्रोडक्शन कंप्यूटर के बारे में आपको बताया जाएगा, कंप्यूटर और लेटेस्ट आईटी गैजेट्स के बारे में बताया गया, एवोल्यूशन ऑफ कंप्यूटर और उसके application, IT gadget and their application, basic of hardware and software, hardware क्या होता है, सॉफ्टवेयर क्या होता है, कंप्यूटर के पार्ट्स क्या होते हैं, सीपीयू क्या होता है, इनपुट आउटपुट डिवाइसेस, कंप्यूटर की मेमोरी, स्टोरेज, इन सब के बारे में बताया जाएगा। फिर सॉफ्टवेयर के जो टाइप्स होते हैं, application software, system software, utility software, open source and proprietary software, mobile apps, इन सब के बारे में यूनिट वन में बताया जाएगा। फिर जो चैप्टर टू है वो है इंट्रोडक्शन टू ऑपरेटिंग सिस्टम, यानी कि ओएस। ओएस के बारे में आपको बताया जाएगा कि ऑपरेटिंग सिस्टम क्या होता है, operating system, desktop and laptop, user interface for desktop and laptop, task bar, icon, shortcuts, इन सब के बारे में, mouse, changing system date and time कैसे चेंज किया जाता है, फाइल फोल्डर मैनेजमेंट कैसे किया जाता है, एक्सटेंशन क्या होते हैं फाइल्स के, ये सारी चीज़ें आपको बताई जाएंगी। उसके बाद जो है चैप्टर थ्री है जहाँ पे वर्ड प्रोसेसिंग, यानी कि जो एम एस वर्ड आप यूज़ करते हैं, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड, तो वर्ड में कैसे जो है आप डेटा डॉक्यूमेंट ओपन कर सकते हैं, सेव कर सकते हैं, क्लोज कर सकते हैं, पेज सेटअप कर सकते हैं, प्रिंट रिव्यू कर सकते हैं, या फिर डॉक्यूमेंट्स को प्रिंट करना है, पीडीएफ में सेव करना है, ये सारी चीज़ें आप वहाँ पे सीखेंगे। टेक्स्ट कैसे क्रिएट करना है, फॉर्मेट कैसे करना है, टेबल मैनिपुलेशन कैसे करना है, मेल मर्ज क्या होता है, ये सब आप वर्ड प्रोसेसिंग में सीखेंगे। फिर चैप्टर फोर है स्प्रेडशीट। स्प्रेडशीट जो कि एक्सेल सीट आप जो कहते हैं आप, तो एक्सेल सीट में कैसे आपको स्प्रेडशीट क्रिएट करना है, सेल एड्रेस क्या होता है, रो कॉलम क्या होता है, text number, date, printing of spreadsheet, saving spreadsheet, opening and closing, modifying, formatting, copy paste, कैसे पेस्ट स्पेशल यूज़ करना है, रोज कॉलम कैसे इंसर्ट करते हैं, डिलीट करते हैं, ऑटोफुल क्या है, addition, subtraction, multiplication, sum, count, max, min, average जो फंक्शंस होते हैं, चार्ट बार होते हैं, ये सारी चीज़ें यूज़ करना सीखेंगे। वहीं पे प्रेजेंटेशन जो कि आप पावर पॉइंट कहते हैं वो चैप्टर फाइव है। तो इसमें जो है creating a presentation using template, creating a blank presentation, saving presentation, insert, add, adding clip art picture, inserting other object, कैसे इमेज ऐड करना है, प्रेजेंटेशन कैसे देना है, ट्रांजिशन क्या होता है, स्लाइड टाइमिंग कैसे सेट करनी है, और colours, line style, header, footer, notes, ये सारी चीज़ें कैसे सेट करनी है, वो सारी चीज़ें आपको पढ़ाई जाएंगी। फिर सिक्स्थ यूनिट है इंट्रोडक्शन ऑन Introduction to internet and W W W यानी कि इंटरनेट और वर्ल्ड वाइड वेब के बारे में आपको लास्ट यूनिट में पढ़ाया जाएगा, जिसमें आपकी local area network, wide area network topology क्या होते हैं, डब्ल्यू डब्ल्यू डी क्या होते हैं, यू आर एल क्या होता है, I S P, modes of connecting internet, surfing of web, popular search engine, search engine on internet यानी गूगल, ये सब सारी चीज़ें, ऐप्स के बारे में, प्रिंटिंग वेब पेज, इन सब के बारे में पढ़ाया जाएगा। और फिर सेवन्थ है email, social networking and e governance services. तो यहाँ पे जो है आपको ईमेल्स कैसे यूज़ करना है, कैसे क्रिएट करना है, कैसे आईडी बनानी है, सारी चीज़ें सिखाई जाएगी। ईमेल सिग्नेचर क्या होता है, फिर फेसबुक, ट्विटर, लिंक्डइन, इंस्टाग्राम, ये सब जो सोशल नेटवर्किंग साइट्स होते हैं, व्हाट्सएप, फेसबुक, इसके बारे में बताया जाएगा। फिर ब्लॉग्स क्या होता है, ई कॉमर्स क्या होता है, नेटिकेट्स क्या होते हैं, उमंग ऐप है एक है गवर्नमेंट का, उसके बारे में आपको बताया जाएगा, डिजी लॉकर के बारे में बताया जाएगा यहाँ पे। फिर उसके बाद है eighth digital financial tool and applications, यहाँ पे कैसे आप जो है डिजिटल फाइनेंशियल टूल्स होते हैं और कैसे उनको यूज़ कर सकते हैं, यूपीआई क्या है, ए ई पी एस क्या है, यू एस एस डी क्या होता है, card, e wallet, P O S, N F T, R T G S, I M P S जो कि आप बैंक्स में यूज़ करते हैं, ओ टी पी क्या होता है, ये सारी चीज़ें आपको जो है एट्थ यूनिट में पढ़ाई जाएंगी। और फिर नाइन्थ यूनिट है overview of future skills and cyber security, यानी कि आपको कैसे अपने डेटा को स्टील होने से, चोरी होने से बचाना होता है, इस पर सारी चीज़ों पे आपको जानकारी दी जाती है। Internet, internet of things, big data analytics, cloud computing, virtual reality, artificial intelligence, social and mobile, blockchain technology, three D printing, robotics, need of cyber security, securing PC, smartphone, अपने पीसी स्मार्टफोन को कैसे आप सिक्योर करके रख सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें जो है आपको यहाँ पे लास्ट यूनिट में पढ़ाई जाएंगी। तो ये टोटल जो है 80 आवर्स का कोर्स होता है, जहाँ पे आप जो है टोटल 9 यूनिट्स, 9 चैप्टर्स पढ़ते हैं, जहाँ पे आपको पहले हार्डवेयर सॉफ्टवेयर के बारे में बताया जाता है, फिर वर्ड, फिर एक्सेल, फिर पावर पॉइंट, फिर जो है आपको इंटरनेट के बारे में, फिर जो है आपको जो है ईमेल और सोशल मीडिया के बारे में, और फिर digital financial tool and applications के बारे में जानकारी दी जाती है। तो ये टोटल ट्रिपल सी का कोर्स है, आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहाँ से इस सिलेबस को पूरा डाउनलोड कर सकते हैं। तो wish you all the best, keep watching.